हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर हमेशा खड़े रह सकते हैं तो क्या तुम लोग एक तिरंगा नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए अपने देश के लिए मैं क्या कर रही हो आप क्या कर रही हो मतलब इधर आप क्या ही है अपने तिरंगे का अपमान मैं नहीं रखा इसले हिंदुस्तानी फौजी की आंखे बाज से भी ज़्यादा तेज होती है चलो मान लिया आपने इस जंडे को यहां नहीं फेका पर उठा तो सकती थी ना अपनी अपनी आपकात में ही हूँ अगर मेरी आखों के सामने कोई तिरंगे की बेज़ती करेगा ना तो आखें निकाल लूगा मैं उसकी क्या सिर्फ हम फौजी का ही कर्मे तिरंगे की हिफाज़त ये कोई ऐसी वैसी चीज़े क्या अपने देश की आनबान शान है ये और तिरंगे की हिफाज़त सिर्फ फौजी का कर्म नहीं बलकि हर इंदुतानी का फर्ज है अरे जाना या टाई मत खराब कर मेरे बहुत लड़की को नहीं मरा बल्कि बद्तमीज लड़की को मारा हमें यह नहीं सिखा जाता कि किसी बेगुना-इंसान पर अपना हांख भी उठाया जाए लेकिन इतना इतना तो तुम्हें भी पता होगा कि अगर कोई इंसान हमारी तिरंगे की तरफ आख उठा करके भी देखेगा तो कि इंदुस्तानी फॉजी आखे निकाल लेगा उसकी फॉजी होने का बड़ा घमंड है तुझे उकाथी क्या है तुम्हारी घमंड नहीं फॉजी होने का बहुत ही ज़ाधा घमंड है मुझे और इतनी उकाथी मेरी काफी है तुम जैसे लोगना 25-30,000 की नौकरी करके ही खतम हो जाते हो और देख मेरी आउकाद 10 लाग की गाड़ी में घुमती हो तुम घुमो 10 लाग की गाड़ी में, हमें 50 डिग्री गर्मी, माइनस 50 डिग्री ठंडी, तेज बारिश में भी बॉर्डर पे खड़े होकर अपने देश के लिए हस्ते हस्ते सीने पे गोली खाने में फक्र महसूस होता है, यही हमें सुकून देता है, तुम क्या जानो असली इस वक्त होता क्या है, सुन अब बहुत हो रहा है तेरा, तुने तो मुझे एक ठपड मारा ना, मैंने तुझे 10 नम मरवाया ना, तो मेरा भी नाम हनी नहीं, मेरी दीदी यहां की DM है, रुक, अभी बोलवाती उसे, तु बस यहां से भागना मत, बिना डरे सीने पे गोली तुझाने वाले को ठपड सड़ा रही हो, फाजी हूँ, एक इंच भी अपनी जगह से पीछे नहीं अटूंगा, जिसे बुलाना है बुलाले, मैं भी तुझरा देखूँ, उसे अपना देश प्रेम पहले दिखता है, या फिर ये बहन, रुक, अभी समझ आ जाएगा, दीरी, यही है वो इंसान जितने मुझे थपड मारा है, कितना मारा, एक, वो भी बहुत जोर का, कम ही मारा था, तुम एक फोजी के बारे में बुरा भला बोल रही हो, समझ में आता है, ये कौन है, मैं सॉरी, बट शायद आपकी बहन को जादा ही मॉडर्ण है, इसे इधर फेका और जा रही थी, वो फट गया था, तो रख के क्या करती, अच्छा फट गया था, एक मेंट मैम, ये कितने का नोट है, सौका, अब कितने का है, सौका, अरे क्यों, फटने से इसकी वैल्यू खतम नहीं हुई, मैं भी फेक देता हूँ इसे, बड़े शर्म की बात है, एक नोट फट जाने के बाद भी अपनी वैल्यू नहीं खोता है, चाहे वो दस, बीस, पचास, सौ, हजार कितने का भी हो, लेकिन हमारा तिरंगा, जो अनमोल है, वो फट जाने के बाद अपनी वैल्यू खो देता है, लोग इसे फेक देते हैं, व हम फौजी जब तुम लोगों की सुरक्षा में 20-20 किलो का वजन लेकर हमेशा खड़े रह सकते हैं, तो क्या तुम लोगों एक तिरंगा नहीं समाल सकते हम लोगों के लिए, अपने देश के लिए, इस वीडियो के बाद शायद मुझे कुछ बोलने की जरूत नहीं है, बस दोस्तों अपने तिरंगे की और अपने जवानों की हमेशा इज़त करना, वो भी सच्चे दिल से सिर्फ दिखावे के लिए नहीं, जय हिंद!